Booksthatspeak पर सभी का स्वागत है। क्या औरतों को पुरुषों से कमतर समझा जाता है? कहानी सुनिए और जानिए ऐसा सोचना क्यों गलत है। कहानी का शीर्षक है सबसे जरूरी काम। कहानी लिखी है Manisha Chaudhry, चित्रांकन Suvidha Mistry, प्रकाशन Pratham Education Foundation, कहानी का वाचन Asawari Doshi. ऐसी कौन-कौन सी चीजें हैं जिनकी हम सभी को जरूरत पड़ती है? चाहे हम छोटे हो या बड़े, पुरुष हो या स्त्री, मोटे हो या दुबले, हिंदी बोलते हो या जापानी, कुछ चीजों के बिना हम रह नहीं सकते। सबसे पहले तो हवा है। हवा के बिना हम सांस नहीं ले पाएंगे। वैज्ञानिकों का कहना है कि हम हवा के बिना तीन मिनट से ज्यादा जिंदा नहीं रह पाएंगे। पानी भी जीवन के लिए जरूरी है। आमतौर पर कोई व्यक्ति पानी के बिना तीन दिन से ज्यादा नहीं जी पाएगा। अगली चीज तो आपने सोच ही ली होगी और आपने ठीक ही सोचा कि वो है खाना। खाना हमें अपने जीवन में सब काम करने की ताकत देता है। रोटी, दाल, सब्जी, फल, दूध, दही और मांस मछली से हमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन मिलते हैं। हमारा शरीर इनकी मदद से सब अंगों को चलाता है। इससे हम दौड़ने, भागने, पढ़ने और घर, खेत या दफ्तर के काम करने के लायक बन पाते हैं। क्या आप जानते हैं हमारे समाज में दिन भर में सबसे ज्यादा घंटों तक औरतें काम करती है? आमतौर पर वे परिवार में सबसे पहले उठती है और सबसे बाद में सोती है। हम उनके कामों की गिनती शुरू करें तो सूची बहुत लंबी होगी। सूची यानी कि लिस्ट। घर में सबके लिए खाने पीने की व्यवस्था, घर और कपड़ों की साफ सफाई, बच्चों बूढ़ों की देखभाल, पशुओं के लिए चारा पानी का इंतजाम औरतों की दिनचर्या का हिस्सा है। इनके साथ बाहर का काम भी, जैसे खेत का काम या नौकरी करती हुई भी औरतें नजर आ जाएगी। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बहुत से देशों में औरतों को औरों से कम खाना मिलता है। वे सबको खाना खिलाने के बाद जो बचता है उसी से काम चलाती है। ऐसा क्यों है? हवा, पानी और खाने की जरूरत हम सभी को है।
औरतें तो औरों से ज़्यादा काम करती है। उनके शरीर को भी उतनी ही ताकत चाहिए। उनके काम के पैसे नहीं मिलते, क्या सिर्फ़ इसलिए उनके काम को काम नहीं समझा जाता? जरा सोचिए, अगर वे ये सारे काम बंद कर दे तो क्या हमारा परिवार और हमारी दुनिया चल पाएगी? हम्म सोचिए सोचिए। बच्चों, आप अपने आसपास और आपके परिवार में ऐसी कौन कौन सी औरतों को देखते हैं जो दिन भर में अलग अलग काम करके अलग अलग किरदार निभाती है?
और आप मुझे इसका जवाब Email कर सकते हैं।
तो ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा। YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं एक अलग नई कहानी के साथ। बाय बाय, धन्यवाद।